तो उन्होंने बादशा को नैनो कहा था जब रफतार को ये पता चला तो रफतार who is a close friend of बादशा उनसे ये बात परदाश नहीं हुई और उन्होंने हनी सिंग को कह दिया अब ये war of words चलती जा रही है हनी सिंग से फिर एक event के दौरान रफतार के बारे में पूछा गया ये भी कहा गया कि उन्हें कैसा लगता है जब ये पता चलता है कि उनकी absence में रफतार has taken over the scene of music in the film industry तो हनी सिंग का जो जवाब था वो बहुत ही simple था I don't know who he is रफ्डोस musician हनी सिंग से ये भी पूछा गया कि उन्होंने अपने bipolar disorder के बारे में क्यों बताया जिसकी बज़े से उन्होंने music industry से एक break लिया था यो यो हनी सिंग इस वक्त किसी बड़े प्रोजेक्ट पर काम नहीं कर रहा है बलके अपनी फिल्म जोरावर को लेकर बिजी है पहले खबरे आ रही थी कि वो सल्मान की फिल्म सुल्तान के लिए गाना कंपोस करने वाले हैं लेकिन उसके लिए भी उन्होंने मना कर दिया है